सुप्रभात बच्चों, आज हम हिंदी वसंत भाग एक का पाठ तीन, नादान दोस्त पढ़ने जा रहे हैं। केशव विद्वानों जैसे गर्व से कहता है, नहीं रे पगली, पहले पर निकलेंगे। ये मैंने आपको पूरा पेज पढ़ा दिया था। बच्चों, अब आगे का पेज पढ़ने जा रहे हैं। दोनों भाई बहन अपने आप में वार्तालाप करते हैं और बड़ा उनको उन बच्चों से लगाव था। दोनों बच्चे बड़े चाव से काम करने लगे। श्यामा माँ की आंख बचा करके मटके से चावल निकाल कर लाई। केशव ने पत्थर को प्याली का तेल चुपके चुपके से ज़मीन पर गिरा दिया और उसे खूब साफ करके उसमें पानी भरा और चांदनी के लिए कपड़ा कहाँ से आए, फिर ऊपर बगैर छड़ियों के कपड़ा ठहराएगा कैसे और छड़ियाँ खड़ी होगी कैसे, आपस में प्रश्न कर रहे थे। केशव बड़ी देर तक इसी उधेड़ बुन में लगा रहा। आखिरकार उसने यह मुश्किल भी हल कर दी। श्यामा से बोला, जाकर कूड़ा फेंकने वाली टोकरी उठा लाओ, अम्मा जी को मत दिखाना। श्यामा, वह तो बीच से ही फटी हुई है, उसमें से धूप न जाएगी। केशव ने झुंझला कर कहा, तू टोकरी तो ला, मैं उसका सुराख बंद करने की कोई हिकमत निकालूंगा। इस प्रकार श्यामा दौड़कर टोकरी उठा लाई। केशव ने उसके सुराख में थोड़ा सा कागज ठूस दिया और उस तब टोकरी को एक टहनी से टिकाकर बोला, देख। श्यामा ने दिल से सोचा, भैया कितने चालाक हैं। गर्मी के दिन थे, बाबूजी दफ्तर गए थे। अम्मा दोनों बच्चों को कमरे में सुलाकर खुद सो गई थी, लेकिन बच्चों की आंखों में आज नींद कहाँ। अम्मा जी को बहलाने के लिए दोनों दम रोके आंखें बंद किए मौके का इंतजार कर रहे थे। जो ही मालूम हुआ कि अम्मा जी अच्छी तरह से सो गई, दोनों चुपके से उठे, बहुत धीरे से दरवाजे की सिटकनी खोलकर बाहर आ गए। बच्चों के बड़े अच्छे दिलचस्प यहाँ पर वार्तालाप हो रहे हैं। आप इसे पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। धन्यवाद।